फ्रेंड्स, अगर आप एस्से या Preparation नहीं लिख पा रहे हैं तो आपको कैसे लिखना है ये मैं आसान तरीका बताऊंगा, आप वैसे एकदम आसानी से लिख सकते हैं। कोई भी molecule आपको दे दें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
पूरी वीडियो ज़रूर देखें, तभी आपको समझ आएगा।
यहाँ पे मैंने Potassium Iodide का एग्जांपल लिया है, इसको कैसे प्रिपेयर किया जाए और कैसे इसका स्टैंडर्डाइजेशन किया जाए। It contain not less than 99.0% and not more than 100.5% K I in dried substance. ठीक है, तो यह लाइन किसी भी molecule के Preparation या assay में लिखें एंड यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज कर दें, 98 कर दें या 99 कर दें, इधर नीचे 100 की जगह 99.5 कर दें, ऊपर 99 की जगह 99 या 98 कर दें और ऐसे ही किसी भी Preparation में आप ऊपर हेडिंग डाल दें। देन मॉलिक्यूलर वेट ज़रूर लिखें। देन Preparation जो है वो कैसे करनी है, आसान Preparation देखें जो हमें जल्दी से याद हो जाए, वह हम सर्च करके गूगल से लिख सकते हैं। जैसे कि हमने एक Preparation ली है by treating hot aqueous solution of potassium hydroxide, I two के साथ हॉट एक्वस के ओ एच को ट्रीट किया गया और के आई Potassium Iodide बन गया। बनने के बाद हम क्या करेंगे, Properties लिखेंगे। प्रॉपर्टी Potassium Iodide की क्या है, आपको जो आती हो, अगर आप पढ़े होंगे तो कुछ कलरलेस, ऑर्डरलेस, टेस्टलेस, ये सारी Properties आती होंगी, आप किसी भी molecule में लिख दें, कोई दिक्कत नहीं होगी। Test of purity, test of purity and test of identify same लिखें, बस molecule का नाम चेंज कर दें। जहाँ Potassium Iodide है वहाँ जिस molecule का लिख रहे हैं वह लिख दें। एज इट इज़ ये दो हेडिंग्स आप यूज़ कर सकते हैं। यूज़ अगर आपने याद किया है तो लिख दें, वरना लिख सकते हैं अपने आप से यूज्ड एज एंटी फंगल या रिड्यूसिंग एजेंट, या जिसमें आता है लाइक आप जो पढ़ रहे हैं, लाइक इमेटिक्स पढ़ रहे हैं, हेमेटेनिक्स पढ़ रहे हैं, तो ये सब आप लिख सकते हैं खुद से। एंड स्टोरेज क्या लिख सकते हैं, क्लोज कंटेनर। इसे लिखने के लिए पहले थोड़ी सी थ्योरी लिखें, यही सब थ्योरी में लिख दें जो यहाँ पे हमने चार्ट में लिखा है। पहले हम एक्यूरेटली वेट करेंगे, जो भी molecule लेंगे 0.35 ग्राम ले लिए जैसे, और उसमें वाटर डालेंगे, वाटर डालते ही हैं एंड फिर एच सी एल ले लिए एंड दोनों को मिक्स करके इसको डिज़ोल्व कर लिया। देन टाइट्रेट किया गया and 0.05 mole potassium iodate से purple colour change iodine for chloroform, यहाँ पे पर्पल कलर चेंज होगा, थोड़ी आयोडीन और डालेंगे, यहाँ पे कलरलेस लेयर जो होगी फॉर्म्ड हो जाएगी। देन टाइट्रेशन जो होगा, जैसे ही कलरलेस लेयर आएगी कंप्लीट हो जाएगा। और इसकी ये रिएक्शन हम लिख देंगे, रिएक्शन लिखें अगर आती है, नहीं तो आप क्या लिख सकते हैं, 0.05 mole potassium iodide is equivalent to 0.0166 potassium. Last line जो है आप यहाँ पे molecule नाम चेंज करके किसी भी molecule की Preparation में लिख सकते हैं और ये लाइन लिखें ज़रूर, और अगर रिएक्शन आती है तो ज़रूर लिखें। और Preparation जो है इससे कि ये पूरी चार्ट में बना के लिखें, थ्योरी में भी थोड़ी लिख दें, इससे आपका पेज भी भरेगा और आपको अच्छे मार्क्स भी मिलेंगे।
रीडिंग है 0.35, 35, 0.0 कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, आपको जो सही लगे, मतलब लगभग एक्यूरेट के आसपास ही लिख दीजिए जो आपको याद आए। ऐसा मत लिखिए जो मतलब ना हो सके, तो ऐसी रीडिंग लिखिए जो हो सके और किसी को पता नहीं है, एग्जामिनर को भी नहीं पता कि ये सही है या गलत है, तो आपको नंबर अच्छे देगा। एंड आप ऐसे कॉन्फिडेंस से लिखें, अच्छे से लिखें और आपको पूरे नंबर मिलेंगे एस्से में। कोई भी एस्से आए, अगर आपने अच्छे से लिखा है ये सारी हेडिंग डाल के, तो आपको पूरे नंबर मिलेगा, कोई एग्जामिनर काट नहीं सकता है। Thank you for watching, wish you all the best, thank you for watching.